नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, जब किसी मनुष्य के जीवन में उसके पीछे उसका दुर्भाग्य पड़ जाता है तो वह लाख यत्न कर ले, उसके बावजूद भी उसकी गरीबी उसका साथ नहीं छोड़ती है। कदम कदम पर गरीबी उसके परीक्षा लेती रहती है। मनुष्य जब भी कोई कार्य करता है तो उसे उसमें कभी भी लाभ ही नहीं मिल पाता है। और ऐसा अक्सर तभी होता है जब आपके पीछे आपका दुर्भाग्य लगा हुआ हो, तब आपका कोई भी कार्य बन ही नहीं पाता है। उसी प्रकार से यदि किसी व्यक्ति के जीवन में ग्रह कलेश जैसी समस्याओं का सामना उसे करना पड़ रहा हो तो वह लाख यत्न कर ले, उसके बावजूद भी उसके धन वृद्धि में कोई भी पूजा पाठ या उपाय असर नहीं दिखाता है, बल्कि उल्टे रूप से वह कर्ज में दिन ब दिन धसता ही चला जाता है। दोस्तों, जो व्यक्ति प्रतिदिन माता लक्ष्मी को व भगवान विष्णु को याद करता है, उसके जीवन में कभी कोई कष्ट नहीं आता है। माता लक्ष्मी स्वयं अपना आशीर्वाद सदा ही उसके ऊपर बनाकर रखती है। माता लक्ष्मी को प्रतिदिन याद करने से न सिर्फ़ आपका स्वास्थ्य अच्छा रहता है, बल्कि नरक से भी आपको मुक्ति मिलती है। साथ ही धन धान्य की कभी भी कोई कमी नहीं होती है। और जब भी ऐसी समस्याएँ सामने आती हैं तो घर में गृह कलेश और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे इसी के लिए एक उपाय, जिसे अगर आप करते हैं तो आपके घर में धन आकर्षण बहुत ही ज़ोर शोर से बढ़ जाता है और धन वृद्धि होने लगती है। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हर रोज हम लाते रहते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त वीडियोज जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। तो अब हम बात करेंगे आज की इस वीडियो के बारे में। दोस्तों, जब घर में दुर्भाग्य का वास हो जाता है तो वह आपके घर में इतने बड़े रूप से आपकी धन हानि कराता है कि आपके फिजूल खर्चे होते ही रहते हैं और फिजूल खर्ची होने की वजह से आपके घर में कभी भी धन इकट्ठा नहीं हो पाता है। लेकिन शास्त्रों में बताई गई कुछ ऐसी आसान सी विधि व ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें अगर आप कर लेते हैं तो घर में बरकत बनने लगती है। दोस्तों, जिस घर में बरकत नहीं होती है, उस घर में हमेशा ही कोई ना कोई बीमार पड़ने लगता है, कर्ज बढ़ता ही जाता है, वह धन हानि होती ही रहती है। अब आपको हम बताने जा रहे हैं उन चीज़ों के बारे में और उस चीज़ के बारे में जिससे आपको ये उपाय करना है। लेकिन उससे पहले एक बार कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली अवश्य लिख दें, ताकि आपको हनुमान जी का पूर्ण आशीर्वाद मिले और साथ ही आपके उपाय सिद्ध हो सके। दोस्तों, जब भी आपके घर में दुर्भाग्य व नकारात्मक ऊर्जाएँ आती हैं तो आपके घर में ही मौजूद कुछ स्थान ऐसे होते हैं जहाँ पर वह हमेशा के लिए बस जाता है।
और आप कितना भी यत्न करें, कितनी भी साफ़ सफ़ाई, उपाय, टोने टोटके आदि करें, लेकिन वह दुर्भाग्य आपके घर के उन जगहों पर घुस चुका है और बस चुका है, इसीलिए वह कभी जाता ही नहीं है। और घर के सदस्यों का भी ध्यान ऐसी जगहों पर जाता ही नहीं है, क्योंकि अक्सर लोगों को पता ही नहीं होता है कि दुर्भाग्य व नेगेटिव एनर्जियों के छुपने की जगह कहाँ होती है। दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि जहाँ भी आप धन रखते हैं, तिजोरी होती है, लॉकर होता है, सोने, जेवरात या बहुमूल्य वस्तुएँ आप जहाँ रखते हैं, दुर्भाग्य सबसे पहले अपना डेरा वहीं बनाता है ताकि आपकी हानि हो सके। और इसी के कारण आपके घर में गृह कलेश बढ़ता है, फिजूल खर्च बढ़ते हैं और धन आने के मार्ग बंद हो जाते हैं। ज़्यादातर भारतीय घरों में धन रखने का स्थान उनकी अलमारी होती है और अलमारी के अंदर जहाँ आप बहुमूल्य चीज़ें रखते हैं, उसके साथ ही अलमारी के ऊपर के स्थान पर भी नकारात्मक ऊर्जाएँ मंडराती रहती हैं। अगर कोई व्यक्ति किसी ज्योतिषाचार्य से मिलने के बाद कोई उपाय कर भी लेता है तो अपने लॉकर तक ही सीमित होता है, अपने धन रखने के स्थान तक पर ही कोई सामान रख पाता है। लेकिन आपको बता दें कि नकारात्मक ऊर्जाएँ वह आपका दुर्भाग्य अलमारी के ऊपर भी अपना डेरा जमा लेता है, क्योंकि दोस्तों अक्सर लोग अलमारी के ऊपर के स्थान पर कभी भी साफ़ सफ़ाई आदि नहीं करते हैं। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपकी अलमारी के ऊपर बहुत गंदगी नज़र आएगी और गंदे स्थान के होने की वजह से दुर्भाग्य उस जगह पर अपना डेरा जमा लेता है और फिर आपके घर में दिन रात आपकी हानि ही हानि कराता रहता है। तो सबसे पहले तो आपको अपनी अलमारी के आगे पीछे दाएँ ओर और बाएँ ओर ऊपर की तरफ़ बिल्कुल साफ़ सफ़ाई करनी है। ये नहीं कह रहे कि आप प्रतिदिन करें, लेकिन जब भी आप घर की साफ़ सफ़ाई करते हैं तो उसका भी आप विशेष रूप से ध्यान रखें। वहाँ पर कोई भी गंदगी, खास तौर पर मकड़ी के जाले नहीं होने चाहिए, क्योंकि दोस्तों अगर वहाँ मकड़ी के जाले बन रहे हैं तो आप समझें कि आपके घर में दुर्भाग्य ने अपना डेरा जमा लिया है। अगर आपकी रोज की आदत में ये शामिल नहीं है और आप पहली बार इस प्रकार से हमारी वीडियो देखने के बाद ये उपाय करने वाले हैं, तो आप सबसे पहले वहाँ साफ़ सफ़ाई करें और थोड़े से गंगाजल के छींटे भी अवश्य मारें। कोई मकड़ी आदि का जाला है तो उसे भी साफ़ करें। इसके साथ ही आप चाहते हैं कि आपको जीवन में अचानक से धन प्राप्त हो और धन बन आने के योग आपके कुंडली में और आपके घर में बनने लगे और आप अपने ज़िंदगी में इतनी तरक्की करें कि आपको कोई रोक ही ना पाए, तो इसके लिए आप एक विशेष उपाय हमारी इस वीडियो में बताए जाने वाला अवश्य करें। इसके लिए आप वीडियो पूरा अंत तक देखें और साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली अवश्य लिखें। दोस्तों, आप अपने घर के मंदिर में बैठ जाएँ और एक लाल रंग का कपड़ा वहाँ बिछा लें। उसके ऊपर आप पाँच कपूर, पाँच इलायची और पाँच लौंग रख करके एक छोटा सा तार टुकड़ा जो कि चांदी का हो, यानी कि चांदी के तार का टुकड़ा, यानी छोटी सी छोटी वस्तु भी आप चांदी की होनी चाहिए, उसे वहाँ रख दें। उसके बाद आप उसकी पोटली बना लें और पोटली को अपने हाथ में उठा करके माता लक्ष्मी के महामंत्र ओम श्री महालक्ष्मी देव्य नमः, इस मंत्र का आप 108 बार जाप करें और अपने मंदिर में से उठने से पहले आपको एक देसी घी का दीपक प्रज्वलित करके ही वहां से उठना है। बस इतना मात्र कर लेने के बाद आप उस पोटली को अपने अलमारी के ऊपर रख दें। ऐसा करने से आपके घर में धन आकर्षण बढ़ेगा और धन आने की रफ्तार दुगनी हो जाएगी और हर प्रकार का दुर्भाग्य, नकारात्मक ऊर्जा आपका घर छोड़ करके भाग जाएंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जय माता दी, जय बजरंगबली।